नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Vishnu Prabhakar जी द्वारा लिखित एकांकी सीमा रेखा। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले वीडियो। एक या दो बार वीडियो देखने से ही आपको ये सारांश याद हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Seema Rekha ekanki Vishnu Prabhakar जी की एक राष्ट्रीय चेतना प्रधान एकांकी है। इस एकांकी में लेखक ने चार भाइयों के रूप में स्वतंत्र भारत के चार वर्ग प्रतिनिधियों और उनके द्वंद्व को प्रस्तुत किया है। याद रखिए, इसमें चार भाइयों के बारे में बताया गया है और चारों ही भाई अलग-अलग वर्गों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और उनके बीच में जो विरोध है, द्वंद्व है, वो भी इसमें प्रस्तुत किया गया है। सारांश में हम लिखेंगे, इस एकांकी में चार भाई हैं, चारों अलग-अलग व्यवसाय में लगे हुए हैं। लक्ष्मीचंद्र व्यापारी हैं, शरद चंद्र उपमंत्री हैं, सुभाष चंद्र जन नेता है, विजय पुलिस कप्तान है, अरविंद बड़े भाई लक्ष्मीचंद्र का बेटा है। एकांकी का प्रारंभ उपमंत्री शरद चंद्र की बैठक से होता है। यहाँ उन्हें टेलीफोन पर शहर में हो रहे झगड़े और पुलिस द्वारा गोली चलाने की खबर मिलती है। मतलब एकांकी के प्रारंभ में ही बताया गया है कि शहर में जो है वो दंगे हो रहे हैं, झगड़े हो रहे हैं और पुलिस ने उन पर गोलियां चला दी है। ये खबर शरद जी को मिल चुकी है। तभी उनकी पत्नी अन्नपूर्णा घबराई हुई आकर उनसे पूछती है कि अपने राज में भी गोलियां चल गई। मतलब पहले क्या था, अंग्रेजी राज था और अंग्रेज जो थे वो भारतीयों पर गोलियां चला देते थे, लेकिन अब जब अपना राज है, भारतीय स्वतंत्र हो चुके हैं, तब भी लोगों पर गोलियां चल रही है। वह यह बड़ी हैरानी से पूछती है। वह यह भी बताती है कि लोग सरकार को गालियां दे रहे हैं। शरद कहता है कि सरकार को तो गालियां खानी ही पड़ती है। शरद गोली चलाने के समर्थन में कहता है कि गोली चली है तो ज़रूर कोई कारण होगा, कुछ लोगों ने पुलिस पर पत्थर फेंके होंगे। तभी चौथे भाई की पत्नी, चौथा भाई कौन? सुभाष, और सुभाष की पत्नी है सविता, वह आकर इस बात का विरोध करते हुए कहती है कि पत्थर के बदले गोली थोड़ी चलाई जाती है, गोली जनता की रक्षा के लिए दी जाती है, आत्मरक्षा के लिए नहीं। मतलब पुलिस को जो गोलियां दी हैं, बंदूक दी है, वो जनता की रक्षा के लिए दी जाती हैं, ये नहीं कि अपनी रक्षा के लिए जनता पर गोली चला दी जाए। तभी लक्ष्मी चंद्र भी वहां आ जाता है और सविता को गलत ठहराते हुए कहता है कि पुलिस गोली न चलाती तो लूटमार मच जाती, शासन की जड़ें हिल जाती। वह भी पुलिस कार्रवाई को उचित बताता है। शरद भी कहता है कि भीड़ को कानून अपने हाथ में लेने का अधिकार नहीं है, यह विद्रोह है और सरकार को इसे दबाने का पूरा अधिकार है। तभी फ़ोन बजता है और शरद को पता।
चलता है कि पांच लोग मारे गए और बीस घायल हो गए। वह वहां से जाने लगता है तो सविता उन पर व्यंग्य करती है। तभी वहां पुलिस कप्तान विजय आ जाता है। अब क्योंकि सविता सुभाष की पत्नी है और सुभाष क्या है, जननेता, दोनों ही सरकार द्वारा पुलिस द्वारा किए गए इस कार्य का विरोध करते हैं, लेकिन शरद और लक्ष्मी चंद्र पुलिस की कार्यवाही को उचित मानते हैं। और इसी बीच कप्तान विजय आ जाते हैं। शरद विजय से पूछता है कि तुमने गोली क्यों चलवाई, तो लक्ष्मी चंद्र कहता है इसने ठीक किया है। अन्नपूर्णा भी कहती है कि बिना सोचे समझे तो कुछ किया नहीं होगा। शरद कहता है कि यह बहुत बुरा हुआ, जनता जानते हो अब जनता का राज है, जनतंत्र में जनता की प्रतिष्ठा होती है। वे कहना चाहते हैं कि अब अंग्रेज़ों का राज नहीं है कि गोली चला दी कुछ नहीं होगा, अब तो जनता का राज है। जनता अपने हाथों से वोट देकर अपना प्रतिनिधित्व चुनती है और तुमने जो गोलियां चलवाई है उसका जो प्रभाव है वह बुरा होगा। विजय कहता है लेकिन गुंडों का नहीं, मतलब जनतंत्र का जनता का राज है लेकिन गुंडों का राज थोड़ी ही है। शरद और सविता उन्हें गुंडा कहने का विरोध करते हैं। सविता के विरोध पर विजय कहता है कि कानून सब पर लागू होता है। वह बताता है कि आंदोलन में विद्यार्थी के साथ साथ शरारती लोग भी थे, शामिल थे उनमें, मतलब विद्यार्थी तो थे ही, कुछ ऐसे लोग भी थे जो नुकसान कर सकते थे। उन्होंने 10-12 सिपाहियों को घायल कर दिया और एक इंस्पेक्टर का सिर फूट गया था इसमें। इस पर सविता कहती है कि बस, तो लक्ष्मी चंद्र कहता है कि तुम चाहती हो कि वे सब मर जाते। तब सुभाष चंद्र आकर कहता है कि हाँ, वे सब मर जाते तो अच्छा होता। वह कहता है कि स्वतंत्र भारत में गोली चलाना जुर्म है, जनता ने ही नेताओं के हाथों में शासन की बागडोर सौंपी है। सभी लोगों में बहस होने लगती है। इनमें सुभाष चंद्र और सविता वे विरोध करते हैं पुलिस कार्रवाई का, लेकिन लक्ष्मी चंद्र, विजय और शरद चंद्र पुलिस कार्रवाई को उचित ठहराते हैं। शरद, लक्ष्मी और विजय पुलिस द्वारा गोली चलाने का समर्थन करते हैं, परंतु सविता और सुभाष इसका विरोध करते हैं। इनकी बहस के बीच अचानक लक्ष्मी चंद्र की जो पत्नी है तारा देवी विक्षिप्त सी अवस्था में वहां आती है। वह विजय को कहती है कि उसकी मनचाहा हो गया है, उसकी गोली अरविंद के सीने के पार हो गई है। सब हक्के बक्के रह जाते हैं। लक्ष्मी पूछता है कौन गोली का शिकार हो गया? सविता कहती है अरविंद। लक्ष्मी चंद्र सोफे पर गिर पड़ता है। अन्नपूर्णा पागल सी तारा को संभालती है और कहती है कि।
नाश हो जाए इस पुलिस का, बिना गोली कोई बात ही नहीं करती। अरे विजय, यह तुमने क्या किया? अभी तक जो लोग पुलिस कार्रवाई को उचित ठहरा रहे थे, अब वही पुलिस को गालियां दे रहे हैं। विजय भी पछताता है। वह सोचता है कि अरविंद वहाँ क्यों गया था, उसका वहाँ क्या काम था। तभी फ़ोन की घंटी बजती है। विजय को पता चलता है कि टेलीगंज में भीड़ बेकाबू हो गई है। वह तेज़ी से भागता है। सुभाष और शरद भी उसके पीछे जाते हैं। अब लक्ष्मी चंद्र के विचार बदल जाते हैं। सुभाष आकर शरद से कहता है कि अब विद्यार्थी पीछे रह गए, दूसरे राजद्रोह तत्व आगे आ गए और विजय ने गोली चलाने से इनकार कर दिया। अब विजय, जिसे पता था कि उसका जो भतीजा है वो मारा जा चुका है पिछली गोली में, अब वह किसी भी घर के लाल को उजाड़ना नहीं चाहता। वह नहीं चाहता किसी का घर उजड़े, किसी का बेटा मरे। इसलिए वह बढ़ती हुई राजद्रोह की जो लोग थे, जो विद्रोही तत्व थे, उन पर गोली चलाना नहीं चाहता। शरद सुभाष के साथ जाता है। सब इन तीनों के बारे में पता करने की कोशिश करते हैं। तीन कौन कौन? शरद चंद्र के बारे में, सुभाष चंद्र के बारे में और विजय के बारे में, लेकिन इनके बारे में कोई खबर नहीं आती। अंत में शरद घायल अवस्था में आकर बताता है कि विजय और सुभाष भीड़ में कुचले जाते हैं। वे जाते जाते भीड़ को शांत कर जाते हैं। सविता कहती है कि यह घर की नहीं, सारे देश की क्षति है। देश क्या हमसे और इस हम क्या देश से अलग हैं? इस पर शरद कहता है, तुमने ठीक कहा सविता, यह हमारे देश की क्षति है। जनतंत्र में सरकार और जनता के बीच कोई विभाजक रेखा नहीं होती। और यहीं पर एकांकी समाप्त हो जाता है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।